नमस्कार दोस्तो दोस्तो जो आप ये सीट देख सकते हैं इस प्रकार से इसे अंग्रेजी में ब्लेक सीट के नाम से जनते हैं हिंदी मी से कलोंजी के नाम से जनते हैं इसके बारे में आज मैं आप लोगों को बहुत सारा फैदा बताने वाला हूँ दोस्तो ये दिखने में बहुत ही सधाराण से हैं लेकिन इसके अंदर आउजदी कुड कुट कुट करके भरा हुआ है बड़ा दुर भाग की बात है कि इस तरह के जानकरी भारत भूमी से समापता हो रहे हैं दोस्तों लोग आयरवित की कदर करना भूल चुके हैं भारत भूमी में 90% आयरवित के जा जानकरी समापता हो रहे हैं हम आयरवित को बचाय रखना चाहते हैं चोटे-छोटे वीडियो बना करके जन जन तक पहुचाने की कोशिज कर रहे हैं इसे कलओंजी के नाम से जानते हैं देख लेजे बड़ा ही चमतकारी चीज हैं दिखने में काले-काले होते हैं जितना ए तो इसमें सोने जैसा color है, जिहां इसके ओजी है ना, वो सोने जैसा है, दिखने में हाला कि ये काले हैं, दोस्तों इसे अंग्रेजी में black cumin के नाम से भी जनते हैं, ठीक, इसे black seed भी बोलते हैं, black cumin के नाम से जनते हैं, हिंदी में कई जगा इसे काला जीरा काते हैं, कलवंजी के नाम से जानते हैं, कई जगा इसे कोकडी भी बोलते हैं, तामिल में दोस्तों इसे करूंजी रागम के नाम से जनते हैं, पंजाबी में इसे लालवंजी के नाम से जनते हैं, हो सकते हैं इसे आप यहां दूसरे नाम से जाना जाता हो वीडियो में आगे बनने सपहले मैं आप लोगों को बताना चाहूंगा दोस्तों ये बहुत सारे बीमारे को ठीक करने का कम करते हैं जैसे कि मिर्गी की बीमारी है आपके आँखों में दर्द हो रहे हैं कानों में दर्द हो रहे हैं योनी सूल है यहां तक कि पिलिया की बीमारी बवसीर की बीमारी स्वासंबंधी बीमारी हिच्च की जैसे गंभीर बीमारी को यह समाप्ता करने का कम करते हैं वीडियो में आगे बने से पहले थोड़ी भी जानकरी पसंद आगे तो वीडियो को लाइक जरूर करना हमारे चैनल को सब्सक्राइब करना और बाजू में बने बेलागन को जरूर दबा लेना दोस्तो दोस्तो आये जानते हैं मिर्गी में इसका किस प्रकार से परग होता है तो इसके तेल की मालिस करने से मार्केट में इसके तेल आते हैं तो इसके तेल के मालिस करने से या एक-एक बूंद का तेल नसर डालने से या कि आपके हातों पैरों में जोडों में बदन में दर्दा हो रहे हैं तो इसके तेल से मालिस करने से पक्छा घात की बीमारी ठीक होते हैं वाद रोग में काफी लाब मिलते हैं यानि कि आपके हातों पैरों में जोडों में दर्दा हो रहे हैं उसमें काफी लाब मिलते हैं इस इसके साथ बीजों को दुद में पीस करके नाग पट अपका देने से पिलिया की बीमारी ठीक हो जाते हैं। को लाइक करें फिर्ब को में यह जरूर बताएं यह जानकर यह को कैसे है कया और चुछ कि इस किस नामसे जाना जाते हैं हमें जरूर बताना देखने के लिए धन्यवाद नमस्कार